नमस्कार, मैं हूँ पवन त्यागी। बिहार में tejashwi yadav जब से वापस विदेश से लौटे हैं, हलचल तेज हो गई है। एक तरफ जेडीयू का दावा है कि आरजेडी वाले हमारी तरफ आ रहे हैं, जेडीयू कह रही है कि साहब हमारे विधायक हमारे साथ हैं, नीतीश बाबू को कोई छोड़कर जाने वाला नहीं है। तीसरा दावा भारतीय जनता पार्टी के नेता कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के नेता का कहना है कि देखिए 60-40 का रेशो है, 60% भारतीय जनता पार्टी के साथ जेडीयू के नेता आ रहे हैं, वहीं 40% आरजेडी में जाने वाले हैं। यानी आरजेडी में कुछ लोग जाएँगे जो आरजेडी के निकट के हैं, लेकिन कुछ लोग जो नीतीश बाबू के साथ जाना नहीं चाहते। उम्मीद तो थी कि एनडीए में शामिल हो जाएँगे, एनडीए में जब मना हो गया तो अब इन लोगों ने तय किया है कि हमारा भविष्य तो भाई भारतीय जनता पार्टी के साथ ही था, क्योंकि जो लोकसभा का चुनाव पिछली बार हुआ था और विधानसभा में भी भारतीय जनता पार्टी के नाम पर Modi जी के चेहरे पर वोट मिले थे। अगली बार क्या होने वाला है किसी को नहीं पता। लोग कहते हैं अगर ये JDU RJD विलय हो गया तो उसके बाद हमारा नंबर लगेगा कि नहीं लगेगा, क्योंकि टिकटों का जो बंटवारा है वो तो फिर tejashwi yadav या तो lalu yadav करने वाले हैं। तो जो जेडीयू गुट के नेता हैं उनको चिंता सता रही है कि अगली बार चुनाव में उनको टिकट मिलेगा भी कि नहीं। ज्यादातर का कहना है कि भैया जो इनके निकट के हैं पहले से ही उनको मिलेगा, और जो तेजस्वी के निकट के नहीं हैं, यानी जिनको यह कहा जा रहा है कि साहब वो तो जो है नीतीश बाबू के खासम खास हैं, उन लोगों का तो टिकट कटना तय है। अब ऐसे में टूट होना तय मानी जा रही है। हालाँकि आरजेडी को लेकर tejashwi yadav ने बयान दिया, उन्होंने कहा देखिए ये तो भारतीय जनता पार्टी वाले फैला रहे हैं, ऐसा कोई टूट नहीं हो रहा है, हमारा गठबंधन पूरी तरह मजबूत है। और गठबंधन की मजबूती दिखाने के लिए विधानसभा के सत्र में tejashwi yadav, tej pratap yadav और नीतीश बाबू ये तीनों एक ही गाड़ी में पहुँचे, ये दिखाने के लिए कि गठबंधन पूरा मजबूत है। लेकिन आप सोचिए कि आज तक तो कभी तीनों एक गाड़ी में गए नहीं, अब क्यों जरूरत पड़ रही है? मैसेज देना चाहते हैं, मैसेज दे रहे, देना चाह रहे हैं कि हम सब ठीक है, गठबंधन में सब कुछ ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ म-, जो मेला लगता है वहाँ बिहार में, उसमें जो पोस्टर लगे हैं नीतीश बाबू के, उसमें तो tejashwi yadav गायब है। यानी जो जेडीयू के नेता हैं उनको तेजस्वी कतई पसंद नहीं है। दूसरी तरफ जो आरजेडी के नेता हैं वो कह रहे हैं कि साहब अब कुर्सी खाली करो सीएम की, अब नंबर tejashwi yadav का है। और ये मैं पहले से कह रहा हूँ कि tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाने की कवायद तेज हो गई है। lalu prasad yadav पहले से ही इस मामले में पूरा खाका खींच चुके हैं और उनको कह दिया है कि भैया हमें तो थोड़े से विधायक चाहिए, हमारी तो सरकार बनेगी, हम तो मुख्यमंत्री तेजस्वी को बना कर रहेंगे।
अब ये कितना भी करें, तेजस्वी को बनाने की बात चल रही है, लेकिन इसी बीच पत्रकारों ने पूछा कि भाई जो BJP है वो लगातार हमलावर हो रही है कि tejashwi yadav पर जब CBI की चार्जशीट दाखिल हो गई, ऐसे में उनको इस्तीफा देना चाहिए। आप कह रहे हो उनको सीएम बनाए तो वो तो डिप्टी सीएम भी नहीं रहने चाहिए। विधानसभा में भी इस बात को लेकर काफी हंगामा हुआ है। हंगामा शिक्षा मंत्री के बयान को लेकर भी हुआ है। शिक्षा मंत्री के बयान और शिक्षा मंत्री की जो डोमिसाइल नीति है, जिसको लेकर बिहार का युवा सड़कों पर है, उस नाराजगी को देखते हुए भी मांग उठी, अंदर से भी मांग उठ रही है कि जो चंद्रशेखर हैं शिक्षा मंत्री, इनको हटाया जाए। अब आपको बता दूं, जो अंदर की खबरें आ रही हैं वो दो खबरें ऐसी हैं जो ये अंदर की खाना पूर्ति करने के लिए, यानी आक्रोश शांत करने के लिए पब्लिक का, tejashwi yadav निर्णय ले सकते हैं, ऐसी खबरें आ रही हैं। अब इस पर आपको बताएं तो tejashwi yadav ने जब ये टूट की बातें सुनी हैं और उनको लग रहा है कि अब कहीं ना कहीं सरकार गिरने की नौबत आ गई है, क्योंकि खबरें ये भी हैं कि नीतीश बाबू कभी भी तेजस्वी को सीएम नहीं बनाएंगे। नीतीश बाबू की अगर आप हिस्ट्री देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि tejashwi yadav को मुख्यमंत्री ना बनने देने के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो उसका नाम है नीतीश कुमार। tejashwi yadav पर यदि आज कोई केस चल रहा है भ्रष्टाचार का, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? तो नीतीश कुमार। नीतीश कुमार ही हैं कि तिगड़म भिड़ाकर खुद सीएम बन जाते हैं, तेजस्वी को सीएम नहीं बनने दे रहे हैं। और अभी भी जब अंदर की बातें आ रही हैं, जब लालू प्रसाद जी की इच्छा भी है, उसके बावजूद भी अब नीतीश बाबू कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है। जब महागठबंधन बना रहे हैं, पटना के अंदर मीटिंग विपक्ष की बुला रहे हैं और उसका संयोजक बनाने के लिए लालू प्रसाद कह रहे हैं कि हम इनको, तेजस्वी को आप सीएम बना दीजिए और नीतीश बाबू को हम संयोजक बना देंगे। तो संयोजक क्यों नहीं बन रहे हैं? क्योंकि उनको सीएम की कुर्सी छोड़नी नहीं है। अब जिस तरह से बिहार की विधानसभा में हंगामा हुआ, भारतीय जनता पार्टी ने अच्छा खासा हंगामा किया। उन्होंने शिक्षा मंत्री पर सवाल उठाया कि देखिए दे जो बिहार के युवा हैं उन्होंने कैसे कह दिया कि बिहार में टैलेंट नहीं है, शिक्षकों को उतना ज्ञान नहीं है, बाहर के प्रदेशों को शिक्षक लगाया जाएगा। इस पर लेकर सरकार की किरकिरी हुई है और ये जितनी छवि खराब सरकार की हुई है, आप समझ लीजिए डोमिसाइल मुद्दे पर बिहार का युवा, प्रत्येक युवा, इनका कोर वोटर भी नाराज है कि मेरे पास ऐसी खबरें हैं। अब इसको लेकर खबर यह आ रही है कि tejashwi yadav ने अब यह निर्णय कर लिया है कि जो चंद्रशेखर शिक्षा मंत्री हैं अब उनको बदलने की तैयारी चल रही है। अगले कुछ घंटे में यह घोषणा करने वाले हैं कि ये जो है इस्तीफा दे दीजिए। दूसरी तरफ उन्होंने जो सुनील सिंह एमएलसी है, खबर यह भी आई कि तेजस्वी यादव ने उनसे अकेले में बात की है और Amit Shah से मिलने को लेकर उनको लताड़ लगाई है। उनसे सवाल जवाब पूछे कि भैया Amit Shah से आप काहे मिले, तो कह दिया उन्होंने, देखिए वो सहकारी मंत्रालय उनके पास है, मैं सहकारी मंत्रालय के तहत काम कर रहा हूं, मैं, मैं भी एक सहकारी मंत्री जो मिल है उसके तहत मैं उस विभाग में हूं और अपने विभागीय काम से मिलने के लिए गया था। लेकिन मामला इतना भर नहीं है कि वो मिलने इसलिए गए थे, मुलाकात तो फोन पे भी हो जाती है। और ऐसे मामले में जब JDU RJD में टूट की खबरें चल रही हो, ऐसे में कोई एमएलसी Amit Shah जी से मिलने जाए तो सवाल तो उठेंगे। लेकिन जैसे ही तेजस्वी यादव ने सुनील सिंह से बातचीत की, उसके बाद उनकी भाषा बदल गई। उसके बाद वो अपने एमएलए से बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं तो जिंदगी में नहीं छोड़ूंगा कभी भी साथ, मैं तो कभी सोच ही नहीं सकता कि तेजस्वी यादव को छोड़ दूं, और तेजस्वी यादव की पत्नी को मैं तो बहन मानता हूं, उनसे राखी बंधवाने जाता हूं। खबरें आ रही हैं बिहार से कि ये सच भी है कि वो अपने इनके पारिवारिक रिश्ते हैं, और अभी हाल फिलहाल में ही इन्होंने बड़ा एक आयोजन किया जिसमें लालू प्रसाद का पूरा परिवार जाकर के शामिल हुआ था। तो बहुत निकट के व्यक्ति हैं, लेकिन राजनीति में निकट और दूर कुछ नहीं होता है। आपने महाराष्ट्र में देख ही लिया, एक चाचा है एक भतीजा है, और चाचा भतीजे किस तरह से अलग हुए कि भतीजे ने चाचा के हाथ से पार्टी की कमान ही छीन ली। तो राजनीति में रिश्तों का महत्व कम, पद का महत्व ज्यादा है, महत्वाकांक्षाओं का महत्व ज्यादा है। और इसीलिए बिहार में भी आपको बता दूं कि जिस तरह से अभी ये तेजस्वी यादव को लग गया है, तेजस्वी यादव ने सभी विधायकों की मीटिंग ली और उस मीटिंग के पहले अपने सभी विधायकों के, सांसदों के मोबाइल फोन, सांसद तो है नहीं, विधायकों के फोन जमा करा लिए। क्यों कराए भाई? खतरा है कि कोई बात रिकॉर्ड नहीं कर ले, कोई दूसरे दल के लोगों को नहीं सुना दे, और इसलिए अपने ही विधायकों पर अब इनको विश्वास नहीं रहा है। इसी से आप आइडिया लगाइए कि एक तरफ नीतीश कुमार जेडीयू के विधायकों और सांसदों की मीटिंग एक एक करके बुलाते हैं, सामूहिक रूप से बुलाएंगे तो पोल खुल सकती है किसने क्या कह दिया, और इसलिए एक एक करके बुलाते हैं, मन टटोल रहे हैं। दूसरी तरफ तेजस्वी यादव अपने विधायकों को बुलाते हैं और उनके सबके मोबाइल फोन बाहर रखवा दिए जाते हैं, कमरे के बाहर। इसका मतलब क्या है कि तेजस्वी यादव को भी अब कहीं ना कहीं अपने विधायकों पर, एमएलसी पर विश्वास नहीं रहा है, और इसीलिए इस तरह की बातें चल रही हैं। तो यह इस बात को पुख्ता करता है कि कुछ बिहार में बड़ा होगा, जल्दी होगा, और खेल कौन करेगा? तो गाड़ी में बेशक एक बैठ के आए हैं, खबरें यही हैं कि नीतीश बाबू तेजस्वी को सीएम की कुर्सी नहीं देंगे, विधानसभा भंग करने की संतुति करने के लिए वो राज्यपाल को कह सकते हैं कि भाई मैं कुर्सी छोड़ रहा हूं, और ये विधानसभा को भंग कर दिया जाए, ऐसी खबरें आ रही हैं, क्योंकि उनके पास से जैसा भारतीय जनता पार्टी के जो संजय जायसवाल हैं उनका दावा है कि 60 प्रतिशत जेडीयू के विधायक भारतीय जनता पार्टी के टच में हैं। टच का मतलब यह है कि जिस दिन इस्तीफा होगा ये सब भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करेंगे या तो भारतीय जनता पार्टी के पाले में खड़े होंगे। ये बात अलग है कि अभी तक लोग कह रहे थे कि BJP सरकार बना लेगी, लेकिन अभी कुछ देर पहले BJP के सूत्रों से यह पता लगा है कि BJP इस जोड़-तोड़ में शामिल नहीं होगी, लेकिन महाराष्ट्र वाला फॉर्मूला बिहार में भी अप्लाई BJP कर सकती है कि जेडीयू का ही कोई नेता, जिस तरह से बिहार के अंदर दो डिप्टी सीएम बनाए गए, वहां कोई डिप्टी सीएम कोई सीएम बनाया जा सकता है, यानी Bharatiya Janata party deputy CM post ले सकती है। सीएम किसका होगा ये संख्या बल पर निर्धारित होगा कि जेडीयू के ज्यादा आते हैं कि Congress के ज्यादा आते हैं तो आरजेडी के ज्यादा आते हैं, क्योंकि Congress के एमएलए भी भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में हैं। जिसका संख्या बल ज्यादा होगा सीएम उसका रहेगा, डिप्टी सीएम एक BJP का और एक दूसरे दल का रहेगा। ये खबरें आ रही हैं, यानी कुछ गठबंधन होने वाला है और सरकार नहीं गिरने देंगे, ये सभी विधायकों ने मिलकर के तय कर लिया है, क्योंकि बिहार के विधायक जितने भी हैं BJP को छोड़कर आरजेडी, जेडीयू, Congress, इनको पता है कि सरकार गिरी और दोबारा चुनाव हुए तो ये दोबारा चुनकर नहीं आने, क्योंकि इनके पक्ष में माहौल नहीं है। आज चुनाव करा लीजिए, विधानसभा भंग अगर होती है, भारतीय जनता पार्टी को ही सबसे ज्यादा सीटें मिलने वाली हैं और उनका जो गठबंधन है उन्हीं के साथ वो सरकार बना भी लेगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ, भारतीय जनता पार्टी के सामने बड़ा लक्ष्य 2024 का है और इसलिए वो 2024 को ध्यान में रखते हुए बिहार की जो सत्ता है इस पर ध्यान उतना फोकस नहीं कर रही है और इसीलिए मुख्यमंत्री की पद कुर्सी उस पर उसका ध्यान नहीं है। जैसा मैंने कहा, डिप्टी सीएम BJP का हो सकता है, सीएम किसका होगा? आरजेडी, जेडीयू में तो जेडीयू के विधायक ज्यादा हैं, जैसा जायसवाल ने दावा किया है 60% विधायक हैं। तो आप देखेंगे कि नीतीश बाबू के अलावा एक कोई नया चेहरा आपको दिखाई देगा जो जेडीयू से अगला बिहार का मुख्यमंत्री बन सकता है। वंदे मातरम।